कि बहार बढ़िया इतना अच्छा से और रेजिड्यू बिल्कुल कम आएगा आप देख सकते हैं और आप इसको हिलाते रहें यह नीचे भी नहीं हिलाएंगे थोड़ा लर्प देखि मैंने सीधा मलाई, को फ्रोसेसर में कर लो यह मिक्सी है कर लो और मखन निकलाता है मखन में इतना कम इतना बड़ा यह एक पाश से जादा की मलाई थी उसमें से सिरफ इतना सा बहुत कर्स को एक कड़िश्टी आपस वोर निकला एक एक बड़ा टेबल स्पून निकला है बस और बाकी ये सारा मक्षन मैंने डाला और सीधा इसको मैंने हीट करना शुरू किया मीडियम पर श्लो करने के विदि आम मैंने थोड़ी पहले मीडियम पर करिए तीन चाह पांच मिनट फिर उसके बाद ये घी बनना शुरू हो जाएगा फिर आपको श्लो करें और मुझे लगता है सारा प्रोसेस मुश्किन से दस मिनट में पूरा हो ज कलता है और आपका एकदम से अच्छ थोड़ेसे कम रेजि़डियम में एतना अच्छ गी निकलाता है तो अपनी बढ़िया से ये बहुत ही आसान तरीका है अपना अपनी मलाई से अपने फ्रिज में से निकालिये और अपना प्रोसेसर है तो प्रोसेसर में कर लिजिए निक्सी में कर लिजिए और वो जब हाड वो मखन बनेगा बटर की शेप में आएगा तो बटर को थोड़ा हलका सा पानी से दोलीजे और फिर ना कढाई में डाली और बस लेस देन 7-8 म अब इसको बस यह वाला जो रेजिड्य इसमें आटा गून लीजिए और इसके रेजिड्यों को भी आप यूज कर सकते हैं यह अपना पुछ भी बचों के लिए पंजीरी बनानी है उसमें भी डाल सकते हैं सुखा अटा डालिए और इसको यूज करिए और घी तो चीनिक लेगी मैं अभी आपसे शेर भी करती हूँ